नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के इस वीडियो में। आज जो है हम बात करने वाले हैं कि अगर हमारे पास हमारी कोई गुड्स की मूवमेंट के दौरान गाड़ी पकड़ी गई, गुड्स कैरिंग व्हीकल डिटेन हो गया या सीज हो गया, और उसके बाद हमने ये डिसाइड किया कि भाई उसमें कोई गलती थी और वो प्रॉपर ऑफिसर ने जो भी, अ, जो भी इंटरसेप्टिंग ऑफिसर है, अ, उसने डिसाइड किया कि भाई इसके ऊपर 200% ऑफ द टैक्स की पेनल्टी लगेगी। तो उस केस में हमें वो 200% ऑफ द टैक्स की पेनल्टी कैसे जमा करानी है, आज का वीडियो पोर्टल पर कैसे जमा करानी है, आज का वीडियो उसी के बारे में है। मैं आपको सीधा पोर्टल पर लिए चल रहा हूं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सर देखिए, आपको जैसे ही, जैसे अगर मान लीजिए गुड्स कैरिंग व्हीकल आपका इंटरसेप्ट हुआ विद इन द स्टेट, जिस स्टेट में आप रजिस्टर्ड हैं, तो आपका रजिस्ट्रेशन उस स्टेट में ऑलरेडी है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको जो टैक्स पे करना है, पेनल्टी पे करनी है, इनफैक्ट टैक्स नहीं कहेंगे उसे, पेनल्टी पे करनी है, वो आप वहां पर पे कर सकते हैं अपने ही नॉर्मल रजिस्ट्रेशन में। लेकिन अगर आपकी गाड़ी, अ, ऐसी जगह इंटरसेप्ट हुई है जहां पर आप रजिस्टर्ड नहीं है, तो वहां का इंटरसेप्टिंग ऑफिसर क्या करेगा, आपके लिए एक temporary ID क्रिएट करेगा for the payment of this penalty of 200% of the tax which is there on the invoice. तो आप अपने temporary ID में जाएंगे और temporary ID आपको जनरेट होते ही आपको क्या होगा, आपको एक मेल आएगी जिसमें आपका temporary ID, यूजर आईडी और पासवर्ड लिखा होगा। उसके बाद मैं आपको अब लेकर चलता हूं जरा, अ, पोर्टल पर, और पोर्टल पर दिखा रहा हूं सर, ये देखिए सर। अब जैसे कि, जैसे ही आपको temporary ID मिलेगा, आप वहां पर उसको इस तरह से, जैसे फर्स्ट टाइम लॉगिन आप करते हैं, आप उस temporary ID को फर्स्ट टाइम लॉगिन के ही कैटेगरी में डालेंगे। यहां पर उसको क्लिक करेंगे, क्लिक here, और अपना प्रोविजनल आईडी या temporary ID यहाँ डालेंगे, जो पासवर्ड उन्होंने दिया है वो यहाँ डालेंगे। लॉगिन करके आप मैंडेटरीली, क्योंकि डिपार्टमेंट ने अदरवाइज भी कहा है कि मैंडेटरीली आप अपना यूजर आईडी और पासवर्ड बदलेंगे। हमने अपने प्रैक्टिकल एग्जाम्पल में ऑलरेडी वो करके रखा हुआ है और आपको मैंने बता दिया कि जब आपको temporary ID आएगा तो यहां पर जाके जैसे फर्स्ट टाइम लॉगिन करते हैं वैसे ही आप उसको अपना आईडी पासवर्ड क्रिएट करेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं सर कि जो पेनल्टी पे करनी है वो आप डैशबोर्ड पे होम पर जाकर भी चालान क्रिएट कर सकते हैं, और आप जो है, जो यहाँ पर जैसे ये क्रिएट चालान है, यहाँ पर आप अपना temporary ID डालेंगे, आपको यहाँ पर चालान क्रिएट हो सकता है। लेकिन मेरा सजेशन आपको ये है सर कि आप जो है लॉगिन करके अपना, अपना एक प्रॉपर यूजर आईडी पासवर्ड बनाइए और फिर उसके बाद आप चालान क्रिएट कीजिए। जैसे कि मैं आपको बताऊं कि हमने एक केस में आपके लिए एक जो है आईडी बनाया हुआ है और वो आपको मैं दिखाता हूं जाकर। एक सेकेंड सर, मैं लॉगिन कर रहा हूं। हम्म, तो ये सर लॉगिन हो गया और उसके बाद यहाँ से ये temporary ID है आपका, यहाँ पर आप चले जाइए सर्विसेज में और आप पेमेंट देखिए, पेमेंट्स में जाके आप चालान क्रिएट कीजिए। चालान क्रिएट करके यहाँ पर आपका temporary ID ऑलरेडी आ रहा होगा। यहाँ पर जैसे ही उत्तर प्रदेश का था तो उत्तर प्रदेश में जाकर आप इसको पेनल्टी में जो भी अमाउंट आपका एक्चुअली बनता है वो आप यहाँ से ई पेमेंट के अनुसार या एनईएफटी जैसे भी आप करना चाहते हैं, नॉर्मली हम ई पेमेंट मोड ही यूज़ करते हैं, आप उससे पेमेंट कर सकते हैं, चालान बन जाते हैं। देखिए यहाँ पर आपका जो है चालान हिस्ट्री में ऑलरेडी इससे हमने चालान पे किया हुआ है यहाँ पर ये, ठीक है जी, ये सात लाख इक्कीस हजार रुपए का। तो जो है आप अपना यहाँ पर नया फ्रेश चालान क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। फ्यूचर में इस वाली जो आईडी है आपकी, इस आईडी का जो प्रयोग है वो आप अपील फाइलिंग में भी यहीं पर करेंगे। इसलिए मेरा आपको सजेशन है कि भाई आप जो है इसी इसको प्रॉपरली क्रिएट कीजिए, यूजर आईडी पासवर्ड को प्रॉपर बना दीजिए और यहीं से फ्यूचर में जो आपने अपील फाइल करनी है वो आप अपनी कर सकते हैं सर। तो ये हमारा जो था आपको एक शॉर्ट वीडियो जो ये बताने का था कि भाई आप कैसे अपना जो है टैक्स कैसे पे कर सकते हैं temporary ID पर जाकर। ठीक है सर, तो ये हमारा यहाँ पर सर, ये मैं अभी स्क्रीन शेयरिंग स्टॉप कर रहा हूँ। तो ये हमारा वीडियो जो था वो बेसिकली आपको ये बताता था कि आज आपने temporary ID पर जाकर पेनल्टी कैसे पे करनी है। ध्यान रहे सर कि पेनल्टी आपने डायरेक्ट डैशबोर्ड पर चालान क्रिएट करके पे नहीं करनी है, आप temporary ID बनाएं, उसका यूजर आईडी प्रॉपर बनाएं ताकि फ्यूचर में उसके अगेंस्ट अपील फाइल करने के लिए आपके पास वो temporary ID अवेलेबल रहे। Thank you very much ये वीडियो देखने के लिए। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक।